हेलो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम बात करेंगे बासमती की एक नई परजाती जिसे पूसा बासमती 1718 के नाम से मार्केट में जाना जा रहा है पूसा बासमती 1718 दान की पहले ही हम आपको एक वीडियो में बता चुके हैं तो आज बात करेंगे पूसा बासमती 1718 चावल की देखेंगे क्या है इसकी प्रोपरिटीज इसके गुड़ इसकी खासियते और कैसे ये दूसरे बासमती चावल से अलग है वीडियो को लास्ट तक देखें और अपने क्वेश्चन्स कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें दोस्तों प्रोपरिटीज की बात करें तो 1718 जो चावल है 1121 की फिस्ट कॉपी कह सकते हैं उसको ये बहुत सिमिलर है 1121 से आपने जो भी चावल देखें होंगे उसमें सबसे हेल्दी चावल जो आपको नजर आए जिसकी लंबाई चोड़ाई मोटाई और लेंथ सबसे जादा आपको लगती हो हैं तो वह 1718 होगा हम देखते हैं फिजिकल प्रोपरिटीज क्या क्या हैं सबसे पहले आप देखिए ये जैसे 1120 की तरह इसका हेड देखिए डीप कट है गहरा कट है इसके हेड पर इसकी जो बैक साइड है वो प्रेस्ट है पीट जिसे हम कहें उसके अंदर पीट बैठी होई है प्रेस्ट है यानि उस पर ऐसा लगता है दाब लगी होई है पीट तैसरा इसकी टेल देखिए पुछ ऐसा लगता है किसी पगड़की यह इसको बादिया यानि पिच्छी हुई अ जिसको जैसे किसी ने टेल को पगड़की दबा दिया हो तो एकड़म से वो पिच्की हुई है टेल यह इसका दूसरा है ये फ्लैट है ठेकनेस इसकी बहुत जादा है इसकी length और breath की जब बात करें तो इसकी length जो है average length आइवरेज लेंथ 8.5 mm से उपर ही बैट रही है और इसकी breath जो है flat जादा है चपता है तो 2 mm से जादा इसकी average breath जाती है वाइटनेस की बात करें तो वाइटनेस इसका 37 प्लस है वाइटनेस बहुत जादा है इसमें 11-21 और 15-09 से जादा वाइटनेस है इसमें 37 से उपर ही इसकी वाइटनेस आती है दूसरी चीज तो इसकी कुकिंग लेंथ जो है लेंथ आफ्टर कुकिंग जो है वो 11-21 की ही तरह है बिल्कुल 22 mm पिलस आती है कुकिंग लेंथ इलोंगेशन जबरदस्त है परफेक्ट चुहाई से एक्सपोर्टर्स के लिए और कोई कमी नहीं है एमिलोस कंटेंट्स इसके जो है जिससे मीडियम है 22-23 के आसपास इसकी एमिलोस कंटेंट्स है अगर हम केमिकल प्रोपेटिस की बात करें तो 22 एमिलोस कंटेंट्स होने का मतलब यह है कि कुकिंग जबरदस्त होगी इसकी क्योंकि यह हार्ड नहीं होगा कुक होने के बाद जब ठंडा होगा चाबल तो यह हार्ड नहीं होगा और टेस्ट में इसके जो होगी वो फलैपीनेस होगी यानि कहें तो गदगदा मैसूस होगा खाने में हार्ड मैसूस नहीं होगा फलैपी टेस्ट आएगा इसका और अरोमा इसका 11-20 की ही तरह है तो यह जानकारी, यह पहचान आप समझ लें अच्छी तरह से 17-18 चावल के बारे में कि यह हेल्दी है, सबसे हेल्दी है चावल, 11-20 से भी हेल्दी है, देखने में सिमिलर है उसके cuts और उसकी tail, उसके head similar लगेगा लेकिन इसकी properties में main changes की length जादा है breath जादा है, चप्ता है, back pressed है, average length 8.5 से उपर है average width 2 mm से उपर है, whiteness 37 से उपर जाती है whiteness का फरक आपको नंगी आखों से आखों से आपको समझ नहीं आएगा cat machine में जब इसकी whiteness चेक की जाएगी तो clear फरक आजाएगा कि 30 के उपर ही जाएगी इसकी whiteness, cat machine से चेक करेंगे तो और cooking, after cooking length, ACL जो है, वो 22 mm के उपर ही है emilos contents medium है, यानि के ये rice cooking होने के बाद hard नहीं होगा ये floppy test रहेगा, इसका जो के desired, जो भी desired characteristics है, desired output है, एक अच्छे बासमाती राइस के लिए, जो 11 के लिए famous है वो सारे 17-18 के अंदर, वो सारी properties, as it is, मौझूद है, अरोबा भी है, length breadth जाद है, flippiness है, और whiteness जाद है that's all, thank you very much for your love, please subscribe to our channel and like this video, see you in the next video, thank you you you